नमस्कार जय आर्सियम्, बहुत-बहुत स्वागत है आप सभी लोगों का आज के इस वीडियो में जैसा कि आप सबको पता है कि आर्सियम् का एक जो प्रमुक मिशन है वो ये है कि लोग स्वस्त रहें और लोगों को स्वस्त रखने के लिए RCM बिजनेस समय समय पे धेर सारा उत्पाथ आप सब के बीच में लाता रहता है इन तमाम उत्पादों में से एक उत्पाथ है गामा औरिजनौल, हेल्थ गाड़ का गमा अरिजनल है क्या, यह कैसे काम करता है, इसके क्या क्या फाइदे है और इसके क्या नुपसान हो सकते हैं इन तमाम मुत्वों पर आज मैं आपसे बात करedi국ा बस आपको जानने के ये ज़रूरत हैं कि फाइदा इसके बहुत सारे हैं नुपसान न के पराबर है अगर आप इसको थोड़ी सी सजगता के साथ इस्तिमाल करें आज इस वीडियो में आपको पता चलेगा कि किसको इस्तिमाल करना है किसको इस्तिमाल नहीं करना है मैं ऐसे बहुत सारे लोगों से मिला हूँ जिनके धर में हर महीने करीब 4-5,000 रुपए की मेडिसीन आती थी आज वो गामा ओरिजनाल पिछले 6 महीने एक साल से इस्तिमाल कर रहे हैं उनके खर्ग के जो मेडिसीन के खर्चे थे वो धीरे धीरे कम हो गए और लोग पहले से जादे स्वस्त होना शुरू हो गए यानि पहले से लोगों के स्वस्त में सुधार हुआ है औरिजनल है क्या, ये कैसे काम करता है, किसको इस्तिमाल करना चाहिए, किसको इस्तिमाल नहीं करना चाहिए और इसके side effects भी क्या-क्या हो सकते हैं, ये आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ गमा औरिजनल क्या है? गमा औरिजनल एक पदार्थ है, जो चावल की भूसी के तेल से निकाला जाता है, यानि कि राइस ब्रान आयल से इसका वानस्पतिक नाम औराइजा से टाइवा है, इसे राइस ब्रैन वैक्स और राइस ब्रैन प्रोटीन भी कहा जाता है यहां गेहू के चोकर और कुछ फलों और सब्जियों में भी पाया जाता है, लोग इसका उप्योग औसधी के रूप में करते हैं, जापान में इसको मोनोकॉज के लक्षड, एंजाइटी, पेट खराब और कुछ कोलेस्टॉल के लिए क्रियो किया जाता है यूएस में इसे स्पोर्ट सप्लिमेंट और कॉलेस्टॉल को कम करने के लिए इसे इस्तेमाल किया जाता है, हाला कि इन परिशानियों के लिए इसके इस्तेमाल को लेकर अधिक सोध करने की जरूरत है, यानि कि इस पे और भी सोध हो रहा है गामा ओरिजनॉल का उप्योग किस लिए किया जाता है गामा ओरिजनॉल का उप्योग कोलिस्टॉल को कम करने के लिए किया जाता है इसमें कई ऐसे रसाइन पाये जाते हैं जो कोलिस्टॉल और सूचल को कम करने में मददगार है गामा ओरिजनौल आंत को सिकाओं द्वारा कोलिस्टॉल को औरुद्ध करता है ये SMG, COA, Reductates, नामप एंजाइन को कम करता है जो कोलिस्टॉल उत्पादन को बढ़ावा देता है दूसरा फायदा, मानस्पेसियों को मजबूत बनाता है एक सोध में मालूम हुआ, गामा ओरिजनौल को देने से बेंच प्रेस और लेक करल के पेडामों में सुधार हुआ इससे पता चलता है कि इसे लेने से मानस्पेसियों की ताकत में सुधार हो सकता है हालांकि एक दूसरे सोध में ऐसा नहीं देखा गया इस पर अधिक सोध करने की जरूरत है यानि कि गामा ओरिजनौल जो प्रोड़क्ट है इसमें बहुत सारे कंट्री सोध कर रही है USA हो गया, चाइना हो गया, अपना भारत भी इसमें पर चड़के हिस्सेदारी ले रहा है जैसे जैसे और इसके सोध होता जाएगा गामा ओरिजनौल और भी बहुत सारे चीजों के लिए आपके लिए फायदे मन्द होता जाएगा यानि आने वाले समय में हो सकता है कि गामा ओरिजनौल एक जीवन रच्छक औसधी के तौर पे आपके बीच में आए गामा ओरिजनौल ग्लुपोज लेवल में सुधार करता है यह ग्लुपोज उप्तेजित इंसुलिन रिलीस पढ़ाने के लिए सीधे पैंक्रियाटिक सेल्स पर असर डालता है जिससे ब्लड में मौझूद सूगर लेवल कंट्रोल लेता है भारती परिवेस में बहुत बड़ी चुनावती के तौर पर डायबिटीज आई है आप देखेंगे कि हर घर में सूगर लोगों को होता जा रहा है और ऐसा कहा जाता है कि एक बार अगर सूगर हो गया तो आप जिन्दगी पर दवात आए पहले ये कहा जाता था कि अगर आप मेहनत करने वाले इंसान है तो आपको कभी सूगर नहीं हो सकता है लेकिन आज जो खेतों में मेहनत कर रहे हैं उनको भी सूगर हो जा रहा है इसके पीछे कई सारे कारण है एक तो आप का अंडिसिप्लीन जीवन खान पान सही न होना और सही जो आउसदी है जो नुक्लियन्स हैं उनका न मिलना तो गामा औरिजनौल अगर आप इस्तिमाल करते हैं तो आपके डैप्टीज में भी यह बहुत जादे खायदे मन साबीत होता है ऐसे बहुत सारे लोगों से में मिला जिन्हों ने इसका जवर्दस्त फाइदा उठाया है एंटी कैंसर प्रॉपर्टीज कामा औरिजनौल में ऐसे कई रसाइन होते हैं जो कैंसर से बचाओं में मदद करते हैं यह आपको कैंसर होने से भी अधिक्तम बचाए रहा हैं बहुत सारी चीजों में कि केमिकल जैसी चीज़ें आप कंज्यूम करगा जिसके वज़े से बहुत सारी बिमारियां मैं देख रहा हूं जो कभी गुटका नहीं खाये कभी उन्होंने मदिरा से वन नहीं किया वो भी कैंसर से मर जा रहे जाए तो कारण क्या है कि हम जो केमिकल सुबश्य शाम तक ले रहे हैं वह कैंसर उससे होता है अगर काम और आप उपयोग में लाते हैं तो कैंसर से आप बच सकते हैं इसकीन के लिए फायदे मन एंटी ऑक्सडेंट कोलों से वर्पूर होने के कारण ये जुर्यों और तवचा पर बुढ़ा पाने से रोपता है यही नहीं तवचा संबंदी अन्य परिसानियों से बचाने में भी मदद क के पीथे कारण क्या है कि वो उनकी जो दाइट होती है जो उनका होजन होता है वो बड़ा संतुलित होता है वह उन सब की इस्तेमाल करते हैं जिनसे उनका और परिवार यानि कि जो आपके चेहरे पर जुर्णिया पढ़ रही है उनको भी खत्र करने का काम गामा और इसनाल करेगी इन परिसानियों में भी मददगार है हास्टियो परोसिस सरीड में होने वाले सूजन की समस्या को दूर करने में मददगार इम्यून सिस्टम को बनाए रखा जा सकता है अलसर से बचाव करता है मोनोपॉच के लक्षड या अर्मी मोनोपॉच की समभवना नकी बराबर होती है इन्जाइटी या बेचैनी की समस्या दूर हो सकती है पेट खराब की परिशानी दूर हो सकती है उच कोलेस्टॉल को नार्मल करने में मदद करता है लीवर को रखे सुरख्षित गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल डिस ओर्डर की समस्या ठीक हो सकती है इन परिशानियों के सास सकते हैं आपका परिवार बच सकता है सावधानिया और चेतावनी कितना सुरक्षित है गामा औरिजनाल का उपियोग निमलिखिक परिस्टिट्यों में इनका इस्तिमाल करने से पले डॉक्टर या हर्बलिस्ट से सलाह ले यदि आप प्रेगनेंट या प्रेस्ट फिडिंग करा रही है दोनों इस तिकियों में सिर्फ डॉक्टर की सलाह पर ही दवा कानी चाही अंडर एक ट्यू थाइराइट ऐसे में इसका प्रयोग ना करें ये थाइराइट के कारे को धीरे कर सकता है इसे लेने से आपकी परसानी बढ़ सकती है यदि आप अन्य दवाईया ले रही है इसमें डॉक्टर की लिखी हुई गैर लिखी हुई दवाईया शामिल है जो मार्केट में बिना डॉक्टर के प्रेस्क्रिप्शन के खरीद के लिए उपलब्ध है यदि आपको किसी पदार से लर्जी है अन्य दवाईया उसदी या उसदी से लर्जी है तो आपको नहीं लेना है यदि आपको कोई बिमारी disorder या कोई अन्य medical condition है यदि आपको food, diet preservatives या जानोरोस से अन्य प्रकार की लर्जी है यानि इन सब परिसितियों में आपको gamma original नहीं लेना है और अगर आप स्वस्त रहना चाहते हैं जैसा कि बहुत सारी बिमारिया है जिन में से कि अगर आप gamma original इस्तिमाल करते हैं तो आप अपने आपको परिवार को स्वस्त रख सकते हैं इसलिए आर्ट्सिएं बिजनस का यह जो gamma original है जो आउसदी है इसका इस्तिमाल आफ खुद करिये अपने परिवार को कराईए अपने जान-पहचान के लोगों को कराईए अपने रिस्तितारों को कराईए अपने दोस्तों को कराईए क्योंकि आपके आसपास के लोग स्वस्थ रहेंगे तो आप भी स्वस्थ रहेंगे आईए ऐसा कहा जाता है कि भगवान ने एक नियामत दी है एक आशिरबाद लोगों को दिया है कि अगर आप लोगों की मदद करते हैं तो परमात्मा आपकी मदद करता है तो एक मदद के त योग लोगों को कराईए और खुद आर्थिक रूट से सुतंत्र हो लिए और अपने लोगों को भी आर्थिक सुतंत्ता दिलाईए बहुत बहुत धन्यवाद नवस्कार जयाज़ाई